तो दोस्तो हम मिठाई बना के आ गए हैं यहां रंगोली से रंगाई कर रहे हैं तो पूजा कैसे होगा तो दोस्तो हमारा खोया चलाते हुए गाढ़ा हो गया है तो नदी से दिखा दो कर दो तो देखिए दोस्तो हमारा इस पिसल खोया बन के तयार है नमस्कार दोस्तो हमारी चैनल में आप सुभी का स्वागत है कैसे हैं आप सब आसा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे जो भीया दीदी हमारी चैनल पे नए है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए लाइक करना ना भूलिएगा हैपी दीवाली हैपी दीवाली मास नास ते तो लाश्ट तक वीडियो देखना दोस्तों दीवाली मनाने के लिए हम सब तैयारी कर रहे हैं पूरा वीडियो देखेंगे आप सुबको अच्छा लगेगा सभी दीदी भीया तो राम राम यहां ब्यास तो जला देते हैं तो आइक कर रग देते हैं में आज बनाएंगे मिठाई यहां दूर लेगी यहां घाली कर दाल देते हैं कराई में कर दोस्तों यहां चंदन के पापा दूर को उबाल कर एक दम से कम कर दिये हैं तो दिखा दो चंदन तो आप सब देख लीजिए कुछ ही तरह इतना दूर भचा है तो हम पेवर खोया बनाएंगे दोस्तों आज मिठाई देखते हैं आएगा कि नहीं लेकिन खोया हम सोचे क घरका अदेगा मिठाई तो बहुत अच्छे से बनता है हम चलाते हुए खोया को किनारे से छोडा लेते हैं कडाही में जो लगा है तो यहां पर इलाइची को डाल दिये हैं यहीं पर डाल देते हैं चीनी को तो चीनी को हम इसलिए इस पर रखे थे क्योंगी चीटी थी घुलने तक पका लेते हैं तो हम एक पाव चीनी डाले हैं तो दोस्तों चीनी और दूद से उबाला रहा है देखिए कुछी तरह तो हम अभी चलाते हुए इसको पका लेते हैं फिर आप दिखाते हैं मिठाई हमारा किस तरह बना है तो दोस्तों यहां हमारा मिठाई कुछ तो हमारी अंजली को प्यार हो गई है नहां दोकर गुड़ी को भी तयार कर दी है दिरस बदलवा दी है और यहां हमारा दीपावली का इसके सल मिठाई बन रहा है है न अंजली है दोस्तो ओंगर हम क्याली उतारेंगे यही जल रहा है तो इसी पर चला लेते हैं गर्ष परनी तो हमारा खोया चलाते हुए गाढ़ा हो गया है तो देखें दोस्तो हमारा इस पिता सल होगा बनके त्यार है अब हम लगाएंगे ठाली में थोड़ा सा रिफाइन का तेल यहां रिफाइन का तेल लगा देते हैं तो हम कर्चुल से उठा लिए हैं देखिए कुछी तरह डाल रहे हैं इस पर ठाली पे तो अभी छुएंगे नहीं अभी तो बहुत जल रहा है तो हम सेट कर रहे हैं देखिए कुछी तरह हमारा मिठाई बना हुआ है अभी पूरा सूप जाएगा तो फिर काटेंगे तो दोस्तो हमारा मिठाई बन चुका है तो यहां मैं कट लगा रही हूं मिठाई में तो यह साइद एक पाव से जादा हमारा मिठाई बन के तयार दोस्तों और हमारा मिठाई भी सही से सूखा भी नहीं है तो हम जल्दी बाजी में काम में लगे हैं क्योंकि आप समा सकते हैं हिल्प करानी वाले बहुत कम लोग आए और चंदम के पापा तो चले गए हैं वो चोराहे पे कुछ काम से तहां कुछ तूख गया था टूट ग प्रिठाई कुछ इस तरह बना हुआ है और थोड़ा से बिगड़ गया है लेकिन स्वाद में बहुत अच्छा लगे तो दोस्तों यहां घर का पताई कर रहे हैं रंगाई कलर रहे हैं तो जो बच्चे अपना कापी रंगते हैं कलर उसी कलर से यहां रंग रहे हैं तो दोस्ता भी पड़ता है अगर हम प्रेंट खरीदने जाएंगे तो महंगा पड़ जाएगा तो देखिए कुछ इस तरह कलर हमारा हो रहा है तो दोस्तों यहां मैं रंगाई कर रही हूं तो थोड़ा टाइम तो लग रहा है लगभग मैं रंगाई कर चिपी हूं थोड़ा गौर पाकी हा उपार साइट का रसना है तो हम कलर कर लेते हैं चिरा आप से दिहा घॉलेटे हैं तो लेकर को बार कर रहे हैं तो जाल दोर बिना चीर म लेकिन अभी मंगाएंगे तो पूरा बनाएंगे और यहां पर चावल जो मैं रनगी थी तो यहां पर बना रहे हैं चावल पड़ गाएं कुछी इसकर हम सब रंगाई पताई करके तयार किये हैं और कल वाले वीडियो में फुल आप तुब को देशने को मिलेगा हम पूरा कैसे रेसेट किये हैं क्या क्या बनाए है रंगोली दिखा दो चंदन आधा धूरा रहे गया है तो दोस्तों रंगोली में बनाई थी सब उठा लेते हैं अभी मैं तयार भी नहीं हुई हूँ अभी इमें तयार भी होना बाकी है तभी बत्ती सपड़ा अपना पहन लिए हैं गुंजन भी नहीं पहनी है भी और यहां पर दिया मैं दूल के फैला इसलिए आवसंदन दिखा बाकादू रॉक्ड़े के शहठा नहीं तो दोस्तों दिया को बटोल लेते हैं एक फाली में हेरक क्यों दों दिया को अभी चीतल हमारी दूल रही थी तो आप सबको दिखाई थी तो यहां यहां पर हम सबके यहां जब भी दिय जता एक तो अच्चितरा थो दोलिया जयता तरह स्हें है इसे पाइदा होता है तेल ज्यादा सोखता नहीं एंप पानी कमात्रा रहता है तो जो तेल रहता है जिसना इसमें दीया में रखते हैं उतना इतना दिरेशा तो यहां पर रख रहें हैं आज आओ अंजली कुछ काम हाथ बटा लू 9-9 के लो हो इधर आजाओ त तो दिया सब धुल लिये हैं खाली को मैं खाली कर दी हूं एक ही खाली में दिया रख पुखा है सामान सब एकठा कर देते हैं ताकि हमें खोजना ना पड़े और यह कडल अरंग रहे थे यह सब हटा लेते हैं तो कुछ ही तरह हमारा सामान इकठा हो रहा है तो दोस्तों यहां गुंजन सीतल हाथ बटाने में लगी हुई हैं बरतन ले जा रही हैं बोली ममी लाओ बरतन हम रख देते हैं तो आज यह सब रख रही हैं बरतन की सफाई हो गई है और चंदन नमस्ते कर लो कुछ इस तरह त्यार हुए है और यहां पर चीतल बैग लेकर बाइठ गई है अभी कपड़ा नहीं पहनी है तो अभी सब पहनेंगे नहाएंगे तो दोस्तों यहां पर चंदन के पापा यह माला ले आए हैं और बाकी मिठाई आया है देखी आधा किलो मिठाई आया है तो कल वाले वीडियो में दिखाएंगे क्या मिठाई आया है और यहां कनका सबजी है फूल मत तूट जाएगा सीतल तो यहां साइड केला सेव लाए तो नहीं लाएं हैं भूल गई नहीं आए थो पूजा कैसे chosen ले आए हैं दोस्तो घट गया था और चंदनियां बैठे हैं तो चंदन पोछांए गो ला खाषेज सहिं 삼ी दिवालीं तो आसुप को हैपी दीवाली बोल रहे हैं और यहां सामान रख रहे हैं सब तो हमी वीडियो बना रहे हैं दोस्तो इसलिए कामरा के सामने नहीं आए चंदन के पापा तयार हो गये हैं मैं अभी सीतल सब नहीं तयार हुई हूँ यह रंगॉली बना दो याप मैंनी पीला तो दोस्तों घर की पूरा सफाई कर दिया हैं पोच्छा सब लगा दिये हैं कल तो दूले थे और देखिए हमारे दुबार का कुछी तरह मैं सजाई हूँ तो दीवाली का सब प्यारी कर रहे हैं और दोस्तों पूरा उफल वीडियो दिवाली के रात का मतलब आज साम का व प्यावार के तरह से और हमारी तरह से डिपावली की हादिक सुब कामना आये मातल अच्छिमी के आप सब पर किरपा बनी रहे है एपी दीवाली जै माता दी नमस्कार दोस्तों वास्नस्ते है एपी दीवाली है लाइक आसा को कोड को प्रिश्मसी